दोस्तों इस लेसन के अंदर हम लोग ilustrator के हوالے से जो चिज़ डिस्कस करने लगी है उसका नाम है actions अच워서 actions क्या होते हैं दोस्तों actions, illustrator और Photoshop दोनों के अंदर हमारे पस available होते हैं और basically actions का काम यह होता है कि देखें sometimes हम कोई भी अमल कर रहे होते हैं software के अंदर और हमें उसमें काफी time लग रहा होता है यानि दो तीन steps हम जो है वो करते हैं और definitely हर step के अंदर हमें एक specific amount of time जो है वो required होता है actions हमें क्या सहुलत देते हैं दोस्तो actions हमें ये सहुलत देते हैं कि हम उन दो तीन steps को at a same time एक single button को click करके actions के button को click करके बहुत जल्दी से थोड़े time के अंदर वो काम कर सकते हैं तो basically हम illustrator के अंदर set of actions बना लेते हैं और उसमें हम क्या करते हैं कि कोई भी multiple tasks जो हम करना चाहते हैं अपनी किसी भी object के साथ या illustration के साथ या design के साथ वो हम उनका एक set of actions बनागे रख लेते हैं और फिर उसके बाद हम बड़े मज़े से जी आराम से बस एक single button जो हो click करते हैं और वो जो भी काम होता है वो बहुत जल्दी से हमारे सामने खुद बाखुदी automatically हो जाता है तो ये basically illustrator और Photoshop का एक आप समझ लें कि automation वाला एक यानि automatically working करने वाला एक छोटा सा हमारे पास option है तो चलें इस option को explore करते हैं illustrator की तरफ चलते हैं और explore करते है actions को अच्छा जी चलें सबसे पहले हम ये देखते हैं कि हमारे पास illustrator में actions मौजूद कहां पे होते हैं यानि कि ये option हम कहां से choose कर सकते हैं यहाँ window के पैनल में जब हम जाते हैं तो यहाँ पर हमारे पास ये देखें ओपर ही टूल्स के बिलकुल नीचे हमारे पास ये actions की option अवेलिबल है और जैसे हम इसको click करते हैं तो ये एक निया dialogue box हमारे सामने जो है वो open हो जाता है अच्छा ये एक आप देख रहे हैं कि set बना हुआ है काफी सारे actions हमारे पास मौझूद है और अगर इसको मैं button को click करूँ तो ये जो है वो मेरे जो options default action के हैं वो मेरे सामने open हो जाते हैं अच्छा जी ये देखें different actions हमारे पास यहाँ पर default actions के तोर पे पहले से बने वे पड़े में illustrator के अंदर जो के हमने नहीं बनाए already available हैं अच्छा सबसे पहले तो ये करते हैं कि इन में से कोई एक दो actions हैं उनको हम जरा देखते हैं study करके कि ये क्या करते हैं basically हमारे लिए तो मैं अभी ये एक square ले रहा हूँ और इसके अंदर color fill कर रहा हूँ कोई भी अपनी मर्जी से अच्छा अब यहां पे हमारे पास एक action पड़ावजी opacity 60 के नाम से यानि कि ये जो भी हमारा selected object होगा यहां पे जो भी हमने यहां पे अगर कोई ये for example एक object select किया हुआ है अगर इस पे मैं इस action को मैं play कर दूँ तो इस box की जो opacity है वो 60% पर चली जाएगी 100% से तीक है अभी आप इस वक देख सकते हैं कि इसकी opacity जो है वो 100% आ रही है आपके पास जब मैं ये action प्ले करूँगा तो ये खुद भाखुदी action के बाद सिर्फ एक single click से opacity जो है वो 60% पर चली जाएगी अच्छा ये करने से पहले मैं आपको ज़रा थूड आसा ये जो नीचे हमारे पास कुछ buttons अवेलिबल है इनके बारे में बताना चाहरा हूँ इसके बाद पर मैं वापस आके इसको action को play करके आपको दिखाता हूँ अच्छा जी ये हमारे पास नीचे एक button पढ़ा हूँ है delete का ठीक है उसके बाद यहाँ पर create new action और create new set की option हमारे पास available है ठीक है यानि आप एक set बना कर रख सकते हैं उसके अंदर आपके काफी सारे actions पढ़े होंगे जैसे ये इस वक्त मेरे पास एक set बनावे default actions का और इस set को मैं open करता हूँ तो ये काफी सारे actions इसके अंदर पढ़े है अच्छा इसके बाद ये एक button है बड़ा important button है यहाँ पे action menu में ये है play का ये वो button है actually जी जिसके लिए हम इस वक्त ये सारी चीज जो है वो discuss कर रहे है कि इस एक single click से हम जो भी अमल यहाँ पे हमने action के तोर पर बनागे रखा हुए वो यहाँ पे हमारे art board में हमारे object के साथ हो जाएगा इसके बाद यहाँ पे ये एक recording का button है ठीक है जी begin recording और stop recording इनके उपर अब मैं बाद में आपको आके बताता हूँ कि हमने खुझ से कोई action कैसे हम create कर सकते हैं उससे पहले आप मैं वापस आ रहा हूँ यहाँ पे यह जो मैंने आपको बताया था कि opacity 60% वाला एक action पड़ा हूँ है तो अब आप लोगो पता चलिए कि यह वाला जो button है इसकी मदद से हम किसी भी action को play करके देख सकते हैं लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको मैं बताता चलूँ कि दोस्तों यह selection करनी लाजमी है यानि अगर आपने यहाँ से इस object को select किया होगा और फिर यह play का button प्रेस करेंगे तो यह action काम करेगा otherwise काम नहीं करेगा तो मैं इसको अब play करता हूँ तो यह देखें मैंने जैसे इसको play किया यहाँ पे गोर करें इसकी जो opacity है यह 60% होगी इसी तरह से और आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे by default जो है वो बने वे actions इन में कुछ जो बड़े फाइदे वाले बड़े interesting से हैं जिनको आप use कर सकते हैं यह अगर आप गोर करें यह देखें safe for web jif, safe for web jpeg safe for web png यह अगर आप website के लिए काम कर रहे हैं website design कर रहे हैं आपने जो design बनाया है वो किसी website के लिए बना रहे हैं तो आप यहां से आके simply अगर for example website के लिए किसी खास format के अंदर file को safe करना चाहते हैं जैसे आम तोर पे हम जब कोई एक चीज बनाते है website के लिए तो वो हम सबसे ज़दा जो उसमें format यूज करते हैं वो यह पी एंजी का होता है तो अगर हम web के लिए पी एंजी सेव करना चाहें तो हमें वो जा के save as में पूरा process करने की बजाए हम सिर्फ यहां से simply इस button को play करेंगा और यह जो हमारी file है यह सेव होजएगी पी एंजी के तौर पे default actions का जो set है इसको बंद कर रहा हूँ और यहां से मैं क्या करता हूँ कि मैं एक निया set create करता हूँ यह create new set पर मैंने click किया अब इस पे मैं for example लिख देता हूँ new set और मैं करता हूँ ok तो यह देखें यह मेरे पास निया set बनावा आ गया है default sets के नीचे default actions के नीचे अब यह मेरा अपना बनायावा set है अच्छा जी अब इसी तिरह से यहां पे है create new action इस पे मैं click करता हूँ यह एक चोटा सा dialogue box आया है यहां पे सबसे पहले मैं action का नाम लिख सकता हूँ मैं अभी इस वक्त transform का एक बनाने लगा हूँ चोटा सा तो उसका मैं नाम दे देता हूँ यहां पर यहां मैं बता रहा है कि आप कहां पे save करना चाते हैं किस set के अंदर save करना चाते हैं तो मैं definitely इसको अपने इस new set में save करना चाहा हूँ अच्छा यहां पे एक दो और बड़ी interesting सी options हमारे पस मوجود हैं यह भी जरह सुनते चलें एक यह function की यानि हम जो set बनाते हैं उस set को यहां actions open करके यहां से आके play करने के save ही ज्यादा असानी हमारे लिए यहां पे available है वो क्या है अगर हम इस dialogue box को fill करते हुए यहां पे function की इसकी देना चाहें यानि for example हम shot की इसकी बनाना चाहें कि अगर हम shift F2 प्रेस करें तो यह जो हम action बनाने वाले हैं यह हमारा action खुबाखुदी play हो जाए तो यह हम यहां से कर सकते हैं अच्छा जी इसके बाद हम इसका color जह हो दे जाएगा और बाद में मैं उसको stop करने के बाद उसको play करके देख सकता हूँ तो चलिए इस फ्यूब मैं right click करता हूँ transform में जाता हूँ transform जो है यह मैं आपको पहले भी बता चुकर हूँ transform के अंदर ही एक option available है transform each की जिसमें हम किसी भी चीज़ को scale भी कर सकते हैं और move भी कर सकते हैं यह खास तोर पर हमारे लिए तब इस्तमाल में आती है जब हम multiple चीज़ों के साथ काम करने हैं और हमने उनको individually जो है वो उनकी scale और movement वगरा जो है या angle वगरा जो है वो करना हो यानि उनको अकठा select करके हम चाहें कि हम उनको ऐसे move करें कि वो अलग-अलग move हूँ और as a group भी move हूँ तो हम इस transform each वाली option में आते हैं बरहल अभी हमें इसकी फिलहाल जो है यहां से इसकी यह देखें vertical height में इसकी बढ़ा रहा हूँ और इदर से मैं इसकी horizontal height जो है यह भी थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ इसके बाद मैं अब इसको move करता हूँ ठीक है यह आप value दे के भी कर सकते हैं और आप यहां से enter भी कर सकते हैं और यहां से यह जो आपके पास एक buttons दिये में इनकी मदद से भी आप इनको move कर सकते हैं तो यह देखें मैंने थोड़ा सा scale किया थोड़ा से मैंने इसको move किया अब मैं हलका से देता हूँ rotate ठीक है जी इसके बाद मैं क्या गरता हूँ इसको मैं यहां पे copy की option पे click करता हूँ और यह देखें मेरी यह copy अब जनाब याली यह मेरे पास एक transform के नाम से एक निया action बनावा आगया है अब मैं क्या करूँगा कि मैं simply यहां से कोई भी चीज ले लेता हूँ for example मैं एक ellipse ले लेता हूँ या बलके मैं यहां से एक जनाब polygon टूल में जाकी यह shape ले ले लेता हूँ hexagon की अच्छा जी अब मैं क्या करता हूँ कि मैं इस पर simply यह देखें मैंने प्रेस किया transform each का यह transform का जो action था और यह मेरे पास यह अमल सारा हो गया अच्छा अब यहां पर यह एक और important बात मैं आपको बताता चलों इसको मैं cancel कर रहा हूँ यहां पर दोस्तों आपने करना यह है कि यह जो एक toggle dialogue आपके सामने यहां पर open है इसको आपने off कर देना है अगर इसको आप on रखेंगे तो होगा क्या कि यहां पर कुछ अमल ऐसे होते हैं जिनके लिए वो आपसे options मांगेगा यह आपकी choice है यह आपकी requirement के उपर depend करता है कि आप क्या काम कर रहे है sometimes आप कहते हैं कि ठीक है जी सारा कुछ automatically ना हो एक आदी option जो important है वो मेरे से खुद भी मांगे तो मैंने यहां पर यह toggle button on किया हुँ था तो अभी उसने transform each का panel open करके मेरे से कुछ options खुज set करने को का था अगर आप चाहते हैं कि कोई भी action आपको set ना करना पड़े सारा कुछ ही खुद ही कर दे action तो इस toggle button को आप off करके जो है वो play करें तो फिर यह खुद भाखुद ही यह देखें जो भी अमल आपनी किया होगा वो अपने आप कर देगा तो यह दोस्तों basically action है हमारा और यहां पे कुछ options है playback के हवाले से यह playback में आपके पास option है कि आप इसको accelerated यानी speed के साथ आपका process हो या step by step हो या pauses के साथ हो तो इसको भी आप खुद से set कर सकते हैं तो I think कि इतना enough actions के हवाले से और आप खुद से actions बना के इनको देख सकते हैं और नए-ने actions यह वाप खुद भी create कर सकते हैं और इससे definitely आपको बहुत ज़दा सहूलत होगी I hope आप लोगों को actions जो हैं वो समझ आ गए होगे illustrator के अंदर actions हमारे लिए काफी ज़दा helpful है और आप लोगों ने देख लिया कि आपने इसको किस तरह से create करना है अब आप लोगों ने इसकी ज़दे ज़दा practice करनी है जो भी different आप काम करना चाते हैं अपना time save करने के लिए illustrator के अंदर काम करते हुए actions बना के रखें और ताके वक्त पढ़ने पर आपके वो काम आ सकें इंशाला ताला next lesson में illustrator के हवाले से किसी और tool या किसी और feature को लेके आपके लिए हाजर होगा